केंद्रिय महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति रानी ने सोमवार को संग्रक्षन अधिकारियों से कहा है कि वे घरेलू हिंसा पिडितों की हर तरह से व्यधानिक अधिकारों तक पहुँच सुनिश्चित करें गरेलू हिंसा के मामलों को निपटने में बड़ी भूमी का निभाने वाले संग्रक्षन अधिकारियों के प्रसिक्षन कारेकरम को वीडियो कॉन्फरेंसिंग से संबोधित करती हुई इरानी ने कहा है कि संग्रक्षन अधिकारी पिड़ित महिलाओं के लिए प्रशाशन वन्याय के बीच सेतू का काम करते हैं इस सिक्षन कारेकरम की शिरुवात राष्ट्रिय महिला आयोग ने लाल बहादुर सास्त्री राष्ट्रिय प्रशाशन अकैडमी के साथ मिलकर की है इसमें गरेलू हिंसा कानून के तहत पुलिस विधेक सहयोग सेवा स्वास्त प्रनाली सेवा प्रदान आश्रे सेवाओं और वन्य स्टाप सेंटर की भूमिकाओं पर प्रकास जाला जाएगा वही राष्ट्रिय महिला आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा भी वर्श्वल तरीके से कारे करम में शामिल हुई और कहा की संग्रक्षन अधिकारी प्रदित महिलाओं और अदालत के बीच सुभिदा प्रदान करने वाले की भूमिका में होते हैं आपको हमारी रिपोच कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहे हैं SPN 9 News के साथ